हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Study Home पर। दोस्तों, हम लेकर आए हैं आपके लिए Ncert history notes Hindi में। दोस्तों, हमने ये वीडियोस आपकी आगामी परीक्षाओं को ध्यान में रखते हुए तैयार किए हैं। अतः आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल Study Home अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आगे आने वाले वीडियोज़ के अपडेट्स लगातार मिलते रहें। दोस्तों, इन वीडियोज़ में हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे महत्वपूर्ण घटनाओं और तथ्यों को और उसके बाद महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तरों पर नज़र डालेंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं chapter 1 से, जिसका नाम है यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय। तो सबसे पहले इसके महत्वपूर्ण घटनाएँ और तथ्य। नंबर एक, अठारहवीं सदी में कई देश जैसे जर्मनी, इटली तथा स्विट्जरलैंड आदि उस रूप में नहीं थे जैसा कि आज हम इन्हें देखते हैं। ये छोटे-छोटे राज्यों में विभाजित थे जिनका अपना एक स्वतंत्र शासक होता था। दूसरा, सत्रह सौ नवासी की फ्रांसीसी क्रांति पर नजर डालते हैं। सत्रह सौ नवासी की फ्रांसीसी क्रांति राष्ट्रवाद की पहली स्पष्ट अभिव्यक्ति थी। इसने फ्रांस में राजतंत्र समाप्त कर प्रभुसत्ता फ्रांसीसी नागरिकों को सौंपी। इस क्रांति से पहले फ्रांस एक ऐसा राज्य था जिसके संपूर्ण भूभाग पर एक निरंकुश राजा का शासन था। नंबर तीन, 1804 की नेपोलियन संहिता, इसे 1804 में लागू किया गया। इसने जन्म पर आधारित विशेष अधिकारियों को समाप्त कर दिया। इसने न केवल न्याय के समक्ष समानता स्थापित की बल्कि संपत्ति के अधिकार को भी सुरक्षित किया। नंबर चार, फ्रांस क्रांतिकारी फ्रांस उदारवादी प्रजातंत्र का पहला राजनीतिक प्रयोग था। वहाँ वोट देने और चुने जाने का अधिकार केवल उन्हीं पुरुषों को था जिनके पास संपत्ति थी। संपत्ति विहीन पुरुषों और सभी औरतों को राजनीतिक अधिकारों से वंचित रखा गया। केवल थोड़े ही समय के लिए जैकोबिन शासक के समय सभी वयस्क पुरुषों को मताधिकार प्राप्त था, परंतु नेपोलियन की संहिता पुनः सीमित मताधिकार वापस लाई और उसने महिलाओं को अवयस्क दर्जा देते हुए उन्हें पिताओं और पतियों के अधीन कर दिया। अगला इंपॉर्टेंट फैक्ट है वियना कांग्रेस।
1815 में ब्रिटेन, प्रसा, रूस और ऑस्ट्रिया जैसी यूरोपीय शक्तियाँ, जिन्होंने मिलकर नेपोलियन को हराया था, के प्रतिनिधि यूरोप के लिए एक समझौता तैयार करने के लिए वियना में इकट्ठा हुए, जिसकी अध्यक्षता ऑस्ट्रिया के चांसलर ड्यूक मैटरनिख ने की। अगला पॉइंट है, वर्साय में हुए एक समारोह में प्रसा के राजा विलियम प्रथम को जनवरी 1871 में जर्मनी का सम्राट घोषित कर दिया। 1861 में एमेनुएल द्वितीय को एकीकृत इटली का राजा घोषित किया गया। और अगला इंपॉर्टेंट फैक्ट है, राष्ट्रवादी संघर्षों में महिलाओं की भूमिका। राष्ट्रवादी आंदोलन में सभी यूरोपीय राजाओं जैसे फ्रांस, इटली की औरतों ने सक्रिय योगदान दिया। महिलाओं ने अपने समाचार पत्र शुरू किए, अनेक स्वतंत्र राजनीतिक संगठन बनाए और प्रदर्शनों में भाग लिया। इतना होने पर भी उन्हें असेंबली के चुनावों में मतदान का अधिकार नहीं था। आगे आती है महत्वपूर्ण शब्दावली। सबसे पहले है कुलीन वर्ग। कुलीन वर्ग क्या थे? ये जमीन के मालिक व यूरोपीय महाद्वीप का सबसे शक्तिशाली वर्ग था। दूसरा, निरंकुशवाद। एक ऐसी सरकार या शासन व्यवस्था जिसकी सत्ता पर किसी प्रकार का कोई अंकुश नहीं होता है, यानी डिक्टेटरशिप। तीसरा है उदारवाद, यानी लिबरलिज्म। शब्द लातिनी शब्द के मूल शब्द लिबर पर आधारित है, जिसका अर्थ है स्वतंत्रता। नए मध्यम वर्ग के लिए उदारवाद का अभिप्राय था व्यक्ति के लिए आज़ादी व कानून के समक्ष समानता। अगला है जनमत संग्रह। एक प्रत्यक्ष मतदान जिसके द्वारा एक क्षेत्र की सारी जनता से किसी प्रस्ताव को स्वीकार या अस्वीकार करने के लिए पूछा जाता है। और आगे है रूढ़िवाद। एक ऐसा राजनीतिक दर्शन जो परंपरा, स्थापित संस्थानों, पौराणिक परंपराओं और रिवाजों पर बल देता है। नंबर छः है यूटोपिया, यानी कल्पनादर्श। एक ऐसे समाज की कल्पना जो इतना आदर्श है कि उसका साकार होना लगभग असंभव है। और नंबर सात है रूमानीवाद। एक ऐसा सांस्कृतिक आंदोलन जो एक खास तरह की राष्ट्र भावना का विकास करना चाहता था। नंबर आठ, नारीवाद। स्त्री पुरुष को सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक समानता की सोच के आधार पर महिलाओं के अधिकारों और हितों का बोध नारीवादी है। नंबर नौ, जुंकर्स। प्रसा की एक सामाजिक श्रेणी का नाम जिसमें बड़े-बड़े जमींदार शामिल थे।
नंबर दस है जॉलवेराइन। यह एक जर्मन शुल्क संघ था जिसमें अधिकांश जर्मन राज्य शामिल थे। यह संघ 1834 में प्रसा की पहल पर स्थापित हुआ था। इसमें विभिन्न राज्यों के बीच शुल्क अवरोधों को समाप्त कर दिया गया और मुद्राओं की संख्या दो कर दी, जो पहले 20 से भी अधिक थी। यह संघ जर्मनी के आर्थिक एकीकरण का प्रतीक था। अब आते हैं महत्वपूर्ण व्यक्ति। सबसे पहले है ज्यूसेपे मेत्सिनी, इटली का एक महान क्रांतिकारी जिसने यंग इटली नामक आंदोलन चलाया और जिसके फलस्वरूप इटली में एकीकरण की भावना को बल मिला। वह राजतंत्र के घोर विरोधी विरोधी थे। दूसरा है गैरीबाल्डी, इटली का महान क्रांतिकारी जो मैत्सिनी का सहयोगी व समकालीन था। उसने लाल कुर्ती नामक सेना तैयार की, जिसकी सहायता से उसने ऑस्ट्रिया को हराया। उसने इटली की स्वतंत्रता के लिए कई आंदोलन किए। और अगला है कावूर। कावूर को इटली का बिस्मार्क माना जाता है। वह इटली के सार्डिनिया नामक राज्य का प्रधानमंत्री था। उसने सर्वप्रथम अपने राज्य को इटली में मिलाने का कार्य किया। आगे है बिस्मार्क। जर्मनी के इतिहास में अद्वितीय स्थान प्राप्त है। उसने जर्मनी के एकीकरण के लिए रक्त और लौह की नीति अपनाई। उसके प्रयासों से ही जर्मनी का एकीकरण संभव हुआ। आगे आता है प्रतीकों का अर्थ। कुछ प्रतीक जिनका महत्व क्या है समझेंगे। जैसे नंबर एक है टूटी हुई बेड़ियाँ, तो इसका अर्थ है आज़ादी मिलना। दूसरा है बाज छाप वाला कवच, इसका महत्व है जर्मन समुदाय की प्रतीक शक्ति। और तीसरा है बलूत पत्तियों का मुकुट, तो इसका अर्थ है वीरता। नंबर चार तलवार, तलवार का मतलब है मुकाबले की तैयारी। और तलवार पर लिपटी जैतून की डाली, इसका मतलब है शांति की चाह। काला, लाल और सुनहरा तिरंगा, तो इसका अर्थ है 1948 में उदारवादी राष्ट्रवादियों का झंडा, जिसमें जिसे जर्मन राज्यों के ड्यूक्स ने प्रतिबंधित कर दिया था। सातवां है उगते सूर्य की किरणें, तो इसका मतलब है एक नए युग का सूत्रपात।
और दोस्तों, अब आते हैं इस चैप्टर के महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर्स। तो सबसे पहले हम एक अंक वाले क्वेश्चंस को देखेंगे। सबसे पहला है, फ्रेडरिक सॉर्यू कौन था? तो इसका आंसर है फ्रांसीसी चित्रकार। और दूसरा क्वेश्चन है, अर्नेस्ट रेनन कौन था? तो ये था एक फ्रांसीसी दार्शनिक। तीसरा क्वेश्चन है, जर्मन राष्ट्र का रूपक क्या था? वह किस बात का प्रतीक था? तो इसका आंसर है जर्मेनिया। जर्मन बलूत वीरता का प्रतीक है। ने किस सिद्धांत का प्रतिपादन किया? तो मोंटेस्क्यू ने किया था शक्ति पृथक्करण का सिद्धांत या अधिकार विभाजन। आगे है पांचवा क्वेश्चन, कौन सी विश्वविख्यात घटना को राष्ट्रवाद की पहली स्पष्ट अभिव्यक्ति माना जाता है? तो इसका आंसर है फ्रांसीसी क्रांति को। फ्रांसीसी क्रांति को प्रथम अभिव्यक्ति माना जाता है। और छठा क्वेश्चन है, जॉलवेराइन क्या था? वह किस प्रकार वह जर्मनी के आर्थिक एकीकरण का प्रतीक था? तो इसका आंसर है एक जर्मन शुल्क संघ शुल्क संघ। जॉलवेराइन एक जर्मन शुल्क संघ था। अधिकांश जर्मन राज्य शामिल थे। अठारह सौ चौंतीस ईस्वी में स्थापित इस संघ ने विभिन्न जर्मन राज्यों के बीच शुल्क अवरोधों को समाप्त किया। वह मुद्राओं की संख्या 20, जो कि 20 से भी अधिक थी, 20 से उन घटाकर दो कर दी थी। तो इस प्रकार यह आर्थिक एकीकरण का प्रतीक था। अगला क्वेश्चन है सातवां, मैत्सिनी द्वारा स्थापित दो भूमिगत संगठनों के नाम लिखिए। तो ये संगठन हैं यंग इटली और यंग यूरोप। आठवां क्वेश्चन है, 19वीं सदी में ऐसी कौन सी ताकत उभरी जिसने यूरोप की राजनीतिक और भौतिक दुनिया में भारी परिवर्तन किए? आठवां क्वेश्चन है, 19वीं सदी में ऐसी कौन सी ताकत उभरी जिसने यूरोप की राजनीतिक और भौतिक दुनिया में भारी परिवर्तन किए? तो इसका आंसर है राष्ट्रीय राज्य का उदय। और क्वेश्चन नंबर नाइन है, बाल्कन क्षेत्र के निवासियों को क्या कहा जाता था? तो इसका आंसर है स्लाव। उनको कहा जाता था स्लाव।
दसवां है, वियना कांग्रेस किस वर्ष आयोजित की गई? तो वियना कांग्रेस आयोजित की गई थी 1815 में। 1815 की वियना संधि से किसका संबंध है? तो ये संबंध है ड्यूक मैटरनिख का। बारहवां क्वेश्चन है, नेपोलियन युद्धों के दौरान हुए बदलावों को खत्म करना किस संधि का उद्देश्य था? इसका आंसर है वियना संधि का। तेरहवां क्वेश्चन है, किसने कहा था कि जब फ्रांस छींकता है तो बाकी यूरोप को सर्दी जुकाम हो जाता है? ये इंपॉर्टेंट वक्तव्य किसका है? ये है मैटरनिख का, मैटरनिख। चौदहवां क्वेश्चन है, किस संधि ने यूनान को एक स्वतंत्र देश के रूप में मान्यता दी? तो इसका आंसर है कॉन्स्टेंटिनोपल संधि ने। और पंद्रहवां क्वेश्चन है, आयरलैंड में प्रोटेस्टेंट के विरुद्ध आंदोलन का नेतृत्व किसने किया? आंसर है वोल्फ टोन ने, वोल्फ टोन। और सोलहवां क्वेश्चन है, आंखों पर पट्टी बांधे हुए और तराजू लिए हुए महिला किस बात का प्रतीक है? तो ये प्रतीक है न्याय का। दोस्तों अब आते हैं दीर्घ क्वेश्चन, लघु लघु या दीर्घ क्वेश्चन, यानी तीन या पांच अंक वाले क्वेश्चंस। तो पहला क्वेश्चन है, फ्रांसीसी क्रांतिकारियों ने फ्रांसीसी लोगों में सामूहिक पहचान की भावना किस प्रकार पैदा की? तो इसका आंसर है पितृभक्ति और नागरिकता के विचार द्वारा और एक नए राष्ट्रीय चिन्ह के द्वारा, केंद्रीकृत प्रशासनिक व्यवस्था के द्वारा, राष्ट्रभाषा के द्वारा और एक समान भार व मान की व्यवस्था के द्वारा। दूसरा क्वेश्चन है, नेपोलियन ने प्रशासनिक क्षेत्र में क्रांतिकारी सिद्धांतों का समावेश किया जिसने पूरी व्यवस्था को अधिक कुशल व तर्कसंगत बना बना दिया। इसकी समीक्षा कीजिए। तो इसका आंसर है नेपोलियन की संहिता, इसकी मुख्य विशेषता क्या थी? ग्रामीण प्रशासनिक व्यवस्था में सुधार, शहरी क्षेत्र में सुधार, व्यापार में सुधार और इसके अलावा तीसरा क्वेश्चन है, यूरोप के राष्ट्र के विचार के निर्माण में संस्कृति ने किस प्रकार महत्वपूर्ण भूमिका निभाई? तो इसके पक्ष में जो पॉइंट हैं, कला, काव्य, कहानियों, संगीत ने राष्ट्रवादी भावनाओं को विकसित किया। लोकगीत, जनकाव्य व लोक नृत्य, स्थानीय बोलियों व लोक साहित्य पर बल दिया गया। भाषा। और चौथा क्वेश्चन है, जर्मनी के एकीकरण की प्रक्रिया का वर्णन कीजिए। तो इसका आंसर है, आरंभ में विलियम प्रथम के प्रसा के सिंहासन पर आसीन होना, बिस्मार्क द्वारा जर्मन एकीकरण की भूमिका तैयार करना, वियना कांग्रेस, फ्रैंकफर्ट पार्लियामेंट एकीकरण में बाधाएँ और बिस्मार्क द्वारा ऑस्ट्रिया, फ्रांस आदि पराजित, विश्व शक्तियों को तटस्थ किया, वह एकीकृत जर्मनी का एक राष्ट्र के रूप में उभरना। इटली के एकीकरण की पांचवा क्वेश्चन है, इटली के एकीकरण की प्रक्रिया का वर्णन कीजिए, इसके मार्ग में आने वाली मुख्य बाधाएँ क्या थीं? तो इसका आंसर आइए देख लेते हैं। इटली के एकीकरण की प्रक्रिया 1832 ईस्वी में कावूर सार्डिनिया का प्रधानमंत्री बना। फ्रांस से संधि, ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रिया पराजित व उन अठारह सौ उनसठ में लोम्बार्डी को राज्य में मिला लिया। द्वितीय चरण, मोडेना, टस्कनी, पार्मा आदि का जनमत संग्रह द्वारा सार्डिनिया में विलय। तृतीय चरण 1860 में गैरीबाल्डी द्वारा सिसली व नेपल्स पर विजय। और चतुर्थ चरण, वेनेशिया व रोम पर अधिकार। अठारह सौ इकहत्तर में पोप से समझौता व एकीकृत इटली का उदय। अगला क्वेश्चन है, ब्रिटेन में राज्य निर्माण, राष्ट्रीय राज्य का निर्माण एक लंबी प्रक्रिया का परिणाम किस प्रकार था? इसका आंसर, छठे क्वेश्चन का आंसर है कि यह किसी उथल पुथल या क्रांति का नहीं, एक लंबी चलने वाली प्रक्रिया का नतीजा था। पहले नृजातीय पहचान, राष्ट्र की अहमियत व सत्ता में वृद्धि, फिर 1688 में राजतंत्र से संसद द्वारा ताकत छीना जाना, 1707 में यूनाइटेड किंगडम ऑफ ब्रिटेन का गठन, स्कॉटलैंड पर प्रभुत्व, आयरलैंड को 1801 में बलपूर्वक यूनाइटेड किंगडम में शामिल किया गया, नए ब्रिटिश राष्ट्र का निर्माण, आंग्ल संस्कृति का दबदबा और राष्ट्र के प्रतीक झंडा व राष्ट्रगान को बढ़ावा, पुराने राष्ट्र मात्र सहयोगी के रूप में। सातवां क्वेश्चन है, यूरोप में राष्ट्रवाद के उत्थान के लिए कौन से कारण उत्तरदायी थे? यूरोप में राष्ट्रवाद के उत्थान के लिए कौन से कारण उत्तरदायी थे? तो इसका आंसर है नंबर एक, राष्ट्र राज्यों का उदय, लोकतंत्रीय सिद्धांत को बढ़ावा, सामाजिक, राजनैतिक, आर्थिक समानता पर बल, अन्य राष्ट्रों में मानवीय अधिकारों की मांग और निरंकुश राजतंत्रों में क्रांतिकारी प्रतिक्रियाएँ। अगला क्वेश्चन है आठवां, फ्रांसीसी क्रांति का न केवल फ्रांस पर अपितु पूरे विश्व पर गहरा प्रभाव पड़ा, इसकी समीक्षा कीजिए। तो फ्रांस पर प्रभाव, फ्रांस पर क्या प्रभाव हुए फ्रांसीसी क्रांति के? नंबर एक, लोकतांत्रिक शासन की स्थापना हुई। दूसरा, लोक कल्याणकारी कार्य हुए। तीसरा, समानता, स्वतंत्रता, भ्रातृत्व से भरे हुए नए समाज की नींव रखी गई। नवीन कानून संहिता लागू हुई। नेशनल असेंबली का गठन हुआ। आर्थिक एकीकरण हुआ। कानून के समक्ष बराबरी का अधिकार मिला और संपत्ति का अधिकार भी सुरक्षित हुआ। इसके परिणाम स्वरूप जो चीज़ें हुई, नंबर एक, मध्यम वर्ग का उदय हुआ। दूसरा, उदारवादी विचारधारा का प्रारंभ हुआ। यूनान का स्वतंत्रता संग्राम शुरू हुआ और संस्कृति व भाषा की भूमिका, जन विद्रोह। क्वेश्चन नंबर नौ है, 1804 की नागरिक संहिता के प्रावधानों का उल्लेख कीजिए। तो इसका आंसर है, संहिता में क्या प्रावधान थे? जन्म पर आधारित सुविधाओं की समाप्ति कर दी गई, संपत्ति के अधिकार की बहाली हुई, जमींदारी व सामंती व्यवस्था की समाप्ति हुई, यातायात तथा संचार व्यवस्था में सुधार हुए, मानक नापतोल के पैमाने चलाए गए और एक राष्ट्रीय मुद्रा चलाई गई। दसवां क्वेश्चन है, यूरोप के कुलीन वर्ग की विशेषताएँ लिखिए। तो इसका आंसर है कुलीन वर्ग की विशेषताएँ। नंबर एक, जीवन जीने की समान शैली, भूस्वामित्व, कूटनीतिक भाषा, आपस में वैवाहिक संबंध और उच्च वर्गों के बीच फ्रेंच भाषा का प्रयोग। ग्यारहवां क्वेश्चन है 1811 की वियना संधि के उद्देश्य बताइए, इसके प्रमुख प्रस्ताव व व्यवस्थाओं का वर्णन कीजिए। तो इसका आंसर है नंबर एक, उत्तर नीदरलैंड में साम्राज्य की स्थापना। दूसरा, दक्षिण में जेनेवा को पिडमांट के साथ मिला दिया गया। तीसरा, प्रसा को पश्चिम में नए क्षेत्र दिए गए। चौथा, पूर्व में रूस को पोलैंड का हिस्सा दे दिया गया। और पांचवा, ऑस्ट्रिया को उत्तरी इटली का नियंत्रण सौंपा गया। अगला क्वेश्चन है बारहवां, यूरोप में उदारवादियों द्वारा समर्थित राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक आदर्श क्या थे? तो इसका आंसर है कि महत्वपूर्ण आदर्श थे कानून के समक्ष समानता, वयस्क मताधिकार के पक्ष में नहीं, बाजार की स्वतंत्रता तथा राज्य द्वारा वस्तुओं एवं पूंजी के प्रवाह पर लगे प्रतिबंध को समाप्त करने के पक्षधर में थे। अब तेरहवां क्वेश्चन है, औद्योगिकरण की वृद्धि ने किस प्रकार यूरोप के सामाजिक और राजनीतिक समीकरण बदल दिए? तो इसका आंसर है नंबर एक, पश्चिमी और मध्य यूरोप के हिस्सों में औद्योगिक उत्पादन और व्यापार में वृद्धि, शहरों का विकास और वाणिज्यिक वर्गों का उदय। दूसरा है श्रमिक व मध्य वर्ग का उदय। तीसरा, कुलीन विशेषाधिकार की समाप्ति के विचारों की लोकप्रियता। चौदहवां क्वेश्चन है, यूरोप के राष्ट्रवादी संघर्षों में महिलाओं की भूमिका क्या थी? तो इसका आंसर है स्वयं के राजनीतिक संगठन बनाना, समाचार पत्रों का प्रकाशन करना शुरू किया। मताधिकार प्राप्त नहीं था, मताधिकार प्राप्ति हेतु संघर्ष शुरू किया और राजनीतिक बैठकों और प्रदर्शनों में हिस्सा लेना शुरू किया। पंद्रहवां क्वेश्चन है, उन्नीसवीं सदी में यूरोप में, पंद्रहवीं सदी में यूरोप में राष्ट्रवाद की लहर के क्या कारण थे? पंद्रहवां क्वेश्चन है। तो इसके मुख्य कारण थे नंबर एक, जनता पर अत्याचार, दूसरा, निरंकुश शासन व्यवस्था, उदारवादी विचारों का प्रसार, सम, स्वतंत्रता, समानता तथा बंधुत्व का नारा और शिक्षित मध्य वर्ग की भूमिका। सोलहवां क्वेश्चन है 1815 से 1914 के दौरान अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक विनिमय केंद्रों के तीन प्रवाहों को विस्तार से लिखिए। तो इसका सही आंसर है नंबर एक, वस्तुओं का प्रवाह, नंबर दो, पूंजी का प्रवाह, नंबर तीन, लोगों का प्रवाह। दोस्तों, इस तरह से ये चैप्टर यहीं समाप्त होता है। हमारा ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर अच्छा लगा हो तो आप इसे लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। साथ ही हमारा चैनल Study Home अवश्य सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।